अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं सम नंबर सिक्स, trigonometry है, 8.1 का सम नंबर सिक्स है ये। ये मैथ, ये सम को हम दो मेथड से कर सकते हैं। हम दोनों मेथड से ये सम सॉल्व करेंगे। एक मेथड है जिसमें सिमिलरिटी का कंसेप्ट यूज़ करके करना है, तो वो वाला पहले हम कर रहे हैं। <clears throat> तो सबसे पहले सम में क्या इंफॉर्मेशन है वो पढ़ते। If angle A and angle B are acute angle. Acute angle मतलब जब भी, भी हम ट्रायंगल की बात करते हैं trigonometry में, ट्रायंगल मतलब आपको माइंड में होना ही चाहिए कि सर ये जो होगा, ये जो एंगल होंगे ये 90 डिग्री ही होता है और बाकी जो बचे वो 90 से कम वाले में होता है, कि दोनों एंगल का टोटल जो करेंगे वो आप बोलोगे 90 डिग्री से कम होगा, वो अक्यूट एंगल बोले जाते हैं। Such that cos A is equal to cos B, then show that angle A is equal to angle B. तो सबसे पहले हम दो ट्रायंगल ड्रॉ कर देते हैं। पहला ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया है, दूसरा वाला ड्रॉ करते हैं। <clears throat> तो यहाँ लिखना शुरू करते हैं, P Q A N M B, और यहाँ पे जो एंगल है ये हमारा बेस एंगल दोनों में ए और बी ले लिया है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो एक ट्रायंगल में हम पहले लिख देते हैं, ये जो ट्रायंगल लिखा है triangle A P Q, in triangle A P Q angle P is equal to 90, तो यहाँ हम 90 कर देते हैं। Same way in triangle B M N angle N is equal to angle M is equal to 90। तो अभी आप बोलोगे सर हमें क्या इन्फॉर्मेशन है, तो हमें दिया गया है cos A is equal to cos B। तो आप बोलोगे सर ये फॉर्मूला यूज़ करो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। <clears throat> आपको ये पता है ये साइन की है, ये कॉस की है और बाजू वाली जो है वो टेन की है। तो हमारे लिए तो सिंपल लिखेंगे <clears throat> cos theta is equal to, आप बोलोगे बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो आप बोलोगे सर इस पे हम बोल सकते हैं ए की जगह आप बोलोगे सर बेस क्या होगा, तो बेस होता है पी ए और हाइपोटेनियस आपको पता है जो 90 डिग्री के सामने जो साइड होती है वो, तो हमारे लिए वो 90 डिग्री के सामने वाली है ए क्यू। सेम वे आप बोलोगे सर यहाँ पे बी में लिखो, ये बेस लिखो एम बी और यहाँ पे आप बोलोगे सर नीचे वाला के मतलब हाइपोटेनियस होगी, <clears throat> तो आप बोलोगे सर 90 डिग्री के सामने जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस होती है। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे 90 डिग्री के सामने जो है वो है बी एन। जैसे ये होता है तो इसके बाद हम एक और स्टेप लेते हैं। बच्चों ये स्टेप ख़त्म हुआ, इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, तो ये आप देखोगे तो ये तो जो प्रोपोर्शनेट कॉरस्पॉन्डिंग साइड है उनकी एक ही ट्रायंगल की है, इसलिए हम क्या करेंगे, <clears throat> ये पी ए है, पी ए मतलब ये वाली साइड, ये कॉरस्पॉन्डिंग किसके साइड होनी चाहिए, ये ट्रायंगल के ये साइड के साथ होनी चाहिए। तो आप बोलोगे सर पी ए होगी एम बी के साथ, तो हम ऐसा कुछ कर सकते हैं, P A upon M B is equal to cross ये गया यूँ A Q upon B N. अब देखो ए क्यू क्या है, तो ए क्यू ये है और बी एन ये है। तो आप बोलोगे देखो सर ऊपर दोनों एक ही ट्रायंगल है, नीचे भी एक ही ट्रायंगल है, दोनों ट्रायंगल सेम है। तो आप बोलोगे सर ये लिख सकते हैं इज इक्वल टू के, <clears throat> सपोज हमने किया के है, दोनों की वैल्यू प्रपोजनेट में उनकी के वैल्यू है। तो हम बोल सकते हैं कि P N P A upon M B is equal to K, same way यहाँ पे A Q upon B N is equal to K. तो आप बोलोगे सर इसकी जगह अभी आप लिखो P A is equal to M B into K, same way आप बोलोगे A Q is equal to B N into K. जैसे ये स्टेप ख़त्म होता है हम इसके आगे जा सकते हैं। तो पाइथागोरस थियरम का यूज़ करके हम लिख सकते हैं, ये सामने लिख रहा है <clears throat> इन ट्रायंगल ए पी क्यू का पाइथागोरस के हिसाब से क्या होगा, तो आप बोलोगे sir A Q square is equal to P Q square plus A P square. आपको ये समझ में आना चाहिए। उसके बाद मुझे आप शांति से देखोगे तो हमें कौन सी साइड इक्वल करनी है, तो आप बोलोगे सर बहुत सिंपल है, मुझे ये और ये साइड कॉरस्पॉन्डिंग उसके साइड के रेशियो के इक्वल करनी है। जैसे ये इक्वल करनी है तो मैं इनको यूँ ले जाऊँगा, तो आप बोलोगे सर लिखो यहाँ पे <clears throat> minus A P is equal to P Q square. आगे लिखते हैं A Q square minus A P square अंडर रूट <clears throat> ये हमारा एक हो गया। उसके बाद सेम वे हम दूसरा लेते हैं ट्रायंगल, आप बोलोगे बी एम एन, तो वो भी ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हम पाइथागोरस यूज़ कर सकते हैं। तो आप बोलोगे सर पाइथागोरस बहुत सिंपल यूज़ करना है, तो लिखो B N square M B square plus M N square. आप बोलोगे सर मुझे जो साइड चाहिए ये एम एन वाली चाहिए, ये रही एम एन <clears throat> और यहाँ पे पी क्यू, तो आप बोलोगे एम एन को एज इट इज़ सर रखो और बाकी को चेंज कर दो, तो B N square minus M B square ये यूँ गया, तो आप बोलोगे M N square. Same way इसको अंडर रूट कर देंगे B N square minus M B square M N square. जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है तो आप बोलोगे सर इतना तो हमारा हो गया, तो अभी आप आगे जा सकते हैं। तो हमें जो रेशियो चाहिए वो तीसरी साइड, तो वो हम लिखते हैं। तो आप बोलोगे सर ऊपर वाले में यहाँ पे शांति से देखना, यहाँ पे जो था ऊपर जो ट्रायंगल है वो क्यू पी ए का है, तो उसकी जगह हम लिखेंगे यहाँ पे <clears throat> Q P upon M N. तो आप बोलोगे सर क्यू पी की जगह हम लिख सकते हैं, आपने ढूंढ के रखा है, तो आप लिखोगे A Q square minus A P square और अपॉन में आप बोलोगे लिखो सर ये वाला B N square under root M B square. जैसे ये होता है तो हम लिख सकते हैं। <clears throat> तो आप शांति से देखो कि सर आप ए पी की जगह, ए पी की जगह आप एम बी इंटू के लिख सकते हो। तो हमने यहाँ थोड़ा चेंजेस किया और लिखना शुरू किया। यहाँ माइनस की साइन, ए पी की जगह आप क्या बोलोगे, क्या लिखोगे, एम बी के होल स्क्वायर, मतलब ऐसे भी लिख सकते हो, डायरेक्ट एक स्टेप में लिखते हैं इसका स्क्वायर और के का स्क्वायर। सेम वे <clears throat> आप ए क्यू की जगह देखोगे, ए क्यू की जगह क्या लिख सकते हो, बी एन इंटू के का स्क्वायर। तो आप लिखोगे बी एन का लिखो स्क्वायर और के का स्क्वायर। सेम वे नीचे लिखो B N square minus M B square, तो ये हो जाएगा। <clears throat> जैसे ये होता है आप शांति से देखो, के को हम निकाल सकते हैं कॉमन, के को कॉमन निकाल सकते हैं और के रूट से बाहर निकालने के लिए हो जाएगा के, क्योंकि अंदर है के स्क्वायर। ये दोनों में से के स्क्वायर कॉमन निकलेगा। मैं हाईलाइट यूज़ करता हूँ तो आपको समझने में इजी रहे। ये के स्क्वायर और ये के स्क्वायर हमने कॉमन निकाल दिया, तो कॉमन निकालने के लिए रूट में से बाहर निकलेगा तो हो जाएगा के। तो ये ध्यान रखना है आपको। जैसे कि होगा ऊपर नीचे सेम हो जाएगा, B N square minus M B square upon under root B N square minus M B square, ये पूरा कट हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि Q P is equal to M N is equal to K. तो हमारा के आ गया। तीनों में हम बोल सकते हैं कि तीनों साइड के रेशियो सेम हुए। तो, तो आप बोलोगे सर देखो यहाँ पे भी के आ गया और ये भी के आ गया, तो हम बोल सकते हैं in triangle A P Q and triangle B M N, तो आप लिखते जाओगे, यहाँ से ही उठाना है सेम टू सेम आपको। P A upon M B is equal to A Q upon B N is equal to Q P upon M N is equal to K. तो आप लिखोगे by S S S similarity concept, triangle A P Q similar to triangle B M N, <clears throat> दोनों सिमिलर होंगे, दोनों सिमिलर होंगे तो आप बोलोगे angle A is equal to angle B. ये हमारा फाइनली प्रूव हो जाएगा। ये जो हम कर रहे हैं एक मेथड से कर रहे हैं। सपोज आपको इसमें कम समझ में आया तो आप एग्जाम्पल टू देखिए, सेम वे किया हुआ है यही मेथड से, तो आपको क्लियर हो जाएगा। एक ही पॉइंट को दो बार देखोगे अलग-अलग इन्फॉर्मेशन से तो आपका आराम से क्लियर हो जाएगा। तो आप एक बार देख लीजिए। और यही सम को मैं दूसरी मेथड से भी हम सॉल्व करेंगे, आप ध्यान से देखना। <clears throat>